मैं मनोज सह आचार्य हिंदी विभाग राजा सिंह महाविद्यालय सिवान। आज के व्याख्यान का विषय है सूरदास द्वारा रचित बाल लीला के पद। ये स्नातक द्वितीय खंड के हिंदी रचना के पाठ्यक्रम में प्रस्तावित है। वैसे तो इस पाठ्यक्रम में सूरदास द्वारा बाल लीला से संबंधित नौ पदों को संकलित किया गया है। हम लोग क्रम से इन पदों पर प्रत्येक व्याख्यान में इसकी चर्चा करेंगे। सूरदास के बारे में आप सभी जानते ही हैं कि भक्ति आंदोलन के जो मध्यकाल में हिंदी क्षेत्र में जो हिंदी क्षेत्र ही क्यों पूरे भारत में विभिन्न भाषाओं में एक मनुष्यगत समानता के आदर्श को लेकर चला था, उनके चलाने वालों में भी में सूरदास की का भी नाम आता है। सूरदास भक्ति आंदोलन के सगुण भक्ति शाखा के कृष्ण भक्ति परंपरा के प्रमुख कवियों में से एक हैं। वैसे तो भक्ति के संदर्भ में हम लोगों की जो समझ सूरदास के पूर्व के भक्ति परंपरा को अगर ध्यान दे तो भक्ति का अधिकारी वही था जो संन्यास ले लेता था, जो जंगलों में चला जाता था, जो सामाजिक सरोकारों से अपने आप को मुक्त कर, सामाजिक मोह माया से अपने को अलग कर, समाज से कट कर ही वो भक्त बन सकता था। भक्ति और ईश्वर की प्राप्ति, ईश्वर के अनुकंपा की प्राप्ति के लिए आवश्यक था समाज का तिरस्कार। लेकिन भक्ति आंदोलन जो चला मध्यकाल में, उसने भक्ति की परिभाषा को बदल दिया। उस परिभाषा को बदलने में सूरदास का बहुत बड़ा योगदान है।
जो ईश्वर जो ईश्वर मनुष्य से बहुत दूर था और उसको समझने के लिए इस समाज को छोड़ना जरूरी था, इस गृहस्थ जीवन को छोड़ना जरूरी था, बिना छोड़े उस ईश्वर की समझ नहीं विकसित हो सकती थी। उस ईश्वर को सूरदास ने घर घर में मनुष्य के रूप में पहुंचा दिया। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो भक्ति जो जंगलों और समाज से अलग रहकर की जानी क्रिया थी, की जाने वाली क्रिया थी, उसको गृहस्थ जीवन के बीच करने की क्रिया बनाने का श्रेय सूरदास को ही जाता है। ईश्वर को मनुष्य, मनुष्य को ईश्वर, दोनों एक दूसरे से करीब ला देने का जो प्रयास सूरदास ने किया वो अद्भुत प्रयास था और उसी के कारण आज घर घर में भक्ति, ईश्वर के प्रति समर्पण का भाव पहुंच गया है। भक्ति को अगर सही अर्थों में कहें तो घर घर में लोकप्रिय बनाने का, गृहस्थ जीवन में लोकप्रिय बनाने का योगदान सूरदास को ही जाता है। सूरदास इसलिए महत्वपूर्ण भी हैं। सूरदास के बारे में आप सभी जानते हैं और उनके बारे में, उनकी कविता की विशेषता के बारे में, उनकी कविता के प्रभाव क्षमता के बारे में एक दोहा प्रचलित है कि किधो सुर को सर लग्यो, किधो सूर की पीर, किधो सूर को पद लग्यो, वेद्यो सकल शरीर। कहा जाता है कि ये दोहा सम्राट तानसेन ने रचा था। खैर, जो भी रचा हो, सूर की कविता की प्रभाव क्षमता को ये दर्शाता है। सूरदास कालजयी कवि हैं और इनकी कविता की विशेषता में वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र में जो इनकी कविताएं अपनी पहचान बनाई हैं वो आज तक उस पहचान को के आगे कोई नहीं जा पाया। वात्सल्य और श्रृंगार सूर की वृत्ति विशेष रमी है।
सूरदास के प्रिय विषय रहे हैं ये दोनों। उनके चित्रण में ही उनकी ख्याति स्थित है। यह सही है कि कृष्ण की विभिन्न बाल क्रीड़ाओं का वर्णन करते हुए सूर जब अपने पाठकों को कृष्ण के ईश्वरीय रूप का बोध कराते हैं, किंतु कृष्ण पर पड़े इस ईश्वरीय आवरण को तनिक हटा कर देखें तो क्या ये लीलाएँ अधिक सहज और अधिक स्वाभाविक रूप में हमारे आकर्षण का विषय नहीं बनती? बाल लीला संबंधी, बाल सुलभ क्रीड़ाओं के से संबंधी उनकी अनेक पंक्तियाँ, मैया मोही मैं नहीं माखन कया खायो, मैया मोही दाऊ बहुत खिजायो, जैसे ढेरों पदों में अभिव्यक्ति पाने वाली कृष्ण की छवि क्या अपनी मानवीयता और लौकिकता में हमें अपनी ओर नहीं खींचती? क्या ए, उनके पदों में जो बाल कृष्ण की छवि उभरती है, क्या वो छवि हमारे घर के आँगन में खेलते हुए बच्चों के रूप से नज़दीक स्तर पर नहीं मिलती है? क्या ज़रूरी है कि इन पदों का आस्वाद करते हुए कृष्ण के ईश्वरीय रूप को ध्यान रखा जाए? इन्हें गाते समय सूर के मन में कृष्ण के ईश्वर ईश्वरीय रूप की ही छाप थी। सच पूछा जाए तो अपने मानवीय तथा लौकिक संदर्भों में ये लीलाएँ सूर्य के काव्य की अस्थायी निधि हैं। इनकी इस मानवीय और लौकिक आकृति के संदर्भ में ही उनके अंतर्गत निहित और व्यंजित सूर काव्य की विशेषता को उभारा जा सकता है। इनके जो पद प्रस्तावित हैं आपके पाठ्यक्रम में, वो बाल सुलभ क्रीड़ा को लेकर है और इसमें सूर ने जो चित्र खींचा है वो चित्र बालक कृष्ण का जो चित्र है वो अद्भुत है। आज भी वो पद जन जन में लोक लोकप्रिय है। जसोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे मल्हावे, जोई सोई कछु गावे, मेरे लाल को आऊ निदरिया काहे ना आनी सुआवे।
तू काहे नहीं बेग ही आवे, तो को कान्ह बुलावे। कबहू के पलक हरि मूंद लेत है, कबहू क अधर फरकावे। सोवत जानी मौन भय रही, करी करी सैन बतावे। यही अंतर अकुलाए उठे हरि, जसुमति मधुरई गावे। जो सुख सूर अमर मुनि दुर्लभ, सो नंद भामनी पावे। इस पद में सूर बालक कृष्ण के सोने और यशोदा द्वारा सुलाने की क्रिया को अभिव्यक्त किया है। हर एक माँ बच्चे को किस तरह सुलाती है, उसी तरह यशोदा भी अपने कृष्ण को सुला रही है। ये चित्र अनजान सा चित्र नहीं लगता है, लगता है कि घर घर में ये देखा, अच्छी तरह से महसूस किया चित्र है कि जसोदा हरि पालने, जसोदा कृष्ण को पालने में झुला रही है सुलाने के लिए, सुलाने के लिए हल रावे, उसको हिलाती है, होले होले हिलाती है, दुलरावे, उसी बीच में उसे प्यार भी करने लगती है, माथा चूमने लगती है, मल्हावे, उसको सुलाने की कोशिश करती है। सु, सुलाने की कोशिश में जोई सोई कछु गावे, उसको जो भी उस समय जिस लय में गुनगुनाती है उसका कोई अर्थ नहीं होता है, लय होता है। जोई सोई कछु गावे, मेरे लाल को आओ निदरिया काहे ना आनी सुआवे। और नींद को बुलाते हुए कहती कि मेरे लाल कृष्ण को सुलाने, हे नींद आओ, क्यों नहीं आ रही हो सुलाने के लिए। अक्सर आप हम सब अपने घरों में देखते हैं कि माँ छोटे बच्चों को निंदिया जो बाबू के सुला जो, वही उसी भावना के साथ यशोदा भी अपने कृष्ण को, कृष्ण के लिए नींद को बुला रही है। तू काहे नहीं बेग ही आवे, एक उलाहने के लहजे में कि तू काहे नहीं बेग ही आओ, जल्दी से आओ, तो को कान बुलाओ, तुमको कृष्ण बुला रहे हैं, तुम देर से क्यों नहीं, देर से क्यों आ रही हो, बेग ही आओ, जल्दी आओ। ये सब सुनते सुनते कृष्ण, बालक कृष्ण कबहूँ के पलक हरि मुँह लेते हैं।
बालक कृष्ण कभी अपने पलक को मूंद लेते हैं, कबहू का अधर प्रकावा, कभी उनके ओठ फरक फरकने लगते हैं और यशोदा को एहसास होता है कि कृष्ण अब सो गए। सोवत जानी मैन है रही। अब सोवत जानकर, सोते हुए जानकर यशोदा मौन धारण कर लेती है, चुप हो जाती है कि अब वो गाएगी तो उनका नींद खुल जाए। आ करी करी सैन बतावे और धीरे धीरे वो वहाँ से निकलने की कोशिश करती है। जैसे निकलने की कोशिश करती है, उसी समय ही अंतर अकुलाए उठे हरि। और ये इस मौन से अकुला कर कृष्ण आंखें खोल देते हैं, उनके शरीर में थिरकन होने लगती है। और यशोदा यह देखकर फिर से वो गाना शुरू कर देती है, लोरी गाना शुरू कर देती है। ये कृष्ण और यशोदा के बीच के, माँ और बेटे के बीच में जो अद्भुत चित्र सूरदास ने खींचा है, उसके बारे में सूरदास ही कह रहे हैं कि जो सुख सूर अमर मुनि दुर्लभ, ये यशोदा को का कृष्ण को सुलाने की क्रिया, माँ को बेटे की सुलाने की क्रिया, जो सुख सूर अमर मुनि दुर्लभ, वो मुनियों और अमरों अमर व्यक्तियों को सुलभ नहीं है, सो नंद भामनी पावे। नंद की पत्नी यशोदा को वो आनंद मिल रहा है, ऐसा आनंद किसी को भी दुर्लभ नहीं है। गृहस्थ जीवन में जो यशोदा अपने बच्चे को सुलाते हुए जो आनंद प्राप्त कर ले रही हैं, वो मुनि ऋषि जो दर, जंगलों में रहकर तपस्या करते हैं, वो तपस्या जनित वो ब्रह्मानंद भी इस आनंद के सामने फीका है। इस पद में सूरदास ने ईश्वर कृष्ण को बालक कृष्ण के रूप में इस तरह चित्रित किया है कि वो उनका ईश्वरत्व रह, रहने के बावजूद भी ज़्यादा मनुष्य के करीब नजर आते हैं। यही सूरदास की सफलता भी है। धन्यवाद। अब अगले व्याख्यान में अगले पद पर चर्चा होगी।